प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, राष्ट्रीय आयु योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025 के लिए हम लोग उत्तर प्रदेश NMMS EXAM 2024 का original paper सॉल्व कर रहे हैं। ये प्रश्न पत्र बच्चों आपकी परीक्षा की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है, तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये आपका पार्ट टू है। पहले पार्ट में हमने एक से लेकर के पैंतीस तक के प्रश्नों को सॉल्व किया था। आज की वीडियो में आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आइए देखते हैं। तो पैंतीस नंबर प्रश्न हमने सॉल्व करा दिया था। छत्तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न है, यदि एल के लिए प्लस, एम के लिए माइनस, एन के लिए गुणा, पी के लिए भाग है, तब निम्न का मान होगा। अब इस समीकरण का आपको मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको बच्चों करना क्या है, करना ये है कि आप अक्षर को छोड़ दीजिए, क्योंकि अक्षर के बराबर में एम निशान दिए गए हैं, तो अंकों को लिख लीजिए। तो अंकों में देखो चौदह लिखा है, फिर आपका दस लिखा है, फिर आपका बयालीस लिखा है, फिर दो लिखा है और आठ लिखा है। अब जो अक्षर लिखे हैं उनकी जगह पर निशान आएँगे, तो निशानों को आप लिख लीजिए। तो यहाँ पर देखो चौदह के बाद एन लिखा है, तो एन के लिए क्या लिखा जा रहा है, तो एन के लिए गुणा लिखा जा रहा है, तो आपका आ जाएगा यहाँ पर गुणा। अब इसके बाद दस लिखा है और दस के बाद एल लिखा है, तो एल के लिए प्लस आ रहा है, एल के लिए प्लस, तो यहाँ पर प्लस लगा दीजिए। इसके बाद बयालीस है, बयालीस के बाद पी लिखा है, तो पी की जगह पर देखो क्या लिखा जा रहा है, तो पी के लिए भाग लिखा जा रहा है, तो पी के लिए भाग लिख दीजिए। और इसके बाद जो एम है, तो एम के लिए माइनस लिखा जा रहा है, तो यहाँ पर माइनस लगा दीजिए। अब ये आपका समीकरण तैयार है, इसको आप हल करके आंसर प्राप्त कर लीजिए। तो देखो चौदह का दस से गुणा हो जाएगा तो चौदह दहम एक सौ चालीस हो जाता है, प्लस बयालीस भाग दो, तो इसका जब भाग करेंगे तो दो एक कम दो दूनी चार, दो एक कम दो, इक्कीस आ जाएगा, इक्कीस दूनी बयालीस होता है, माइनस आठ। अब ये आप जो है एक सौ चालीस और इक्कीस जोड़ देंगे तो हो जाएगा एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ माइनस कर देंगे आठ, तो घटा दीजिए माइनस आठ, कितना बचेगा, ग्यारह से आठ घटे तीन और पाँच बचा और एक बचा, तो एक सौ तिरपन आपका किसी ऑप्शन में दिया गया है। बिल्कुल पहला ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा, एक सौ तिरपन इसका आंसर आएगा। तो ऐसे इस प्रश्न को बच्चों सॉल्व करते हैं। और ये प्रश्न थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, लेकिन आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, बस आपको बॉडमास का नियम फॉलो करना है और ध्यानपूर्वक अक्षर और चिन्हों को लिखना है। सैंतीस नंबर प्रश्न बच्चों दिया गया है, यदि प्लस का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ प्लस, गुणा का अर्थ भाग है, तब इस समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। तो सेम उसी प्रकार से बच्चों करना है। पहले आप अंकों को लिख लीजिए, पंद्रह, तीन, दस, पाँच और फिर पाँच। तो यहाँ पर जिसको जो कहा जा रहा हो वो काम करना है। यहाँ पर देखो पंद्रह और तीन के बीच में कौन सा निशान है, माइनस। तो माइनस को क्या लिखा जा रहा है ये देखो, तो माइनस का अर्थ यहाँ पर गुणा से है। तो अब यहाँ पर हमको माइनस नहीं लिखना है, गुणा लिखना है। तो माइनस की जगह पर गुणा। फिर देखो यहाँ पर प्लस लगा है, तो प्लस को क्या लिखा जा रहा है, तो प्लस का अर्थ है माइनस, तो यहाँ पर लगा दो माइनस। इसके बाद गुणा है, दस के बाद गुणा, तो गुणा को क्या कहा जा रहा है, तो गुणा का अर्थ है भाग, तो गुणा का अर्थ है भाग, गुणा भाग लगा दीजिए। फिर भाग का क्या अर्थ है, भाग का अर्थ है प्लस, तो यहाँ पर प्लस लगा दीजिए। अब इसको हल कीजिए, आंसर तुरंत आ जाएगा। देखो हम इसका गुणा कर सकते हैं, पंद्रह तिया पैंतालीस माइनस इसका पाँच से दस में भाग कर दीजिए तो पाँच दूनी दस, दो आ जाएगा प्लस पाँच। तो इसके बाद आपको क्या करना है, पैंतालीस और पाँच जोड़ दीजिएगा तो पैंतालीस पाँच हो जाएगा पचास, और पचास से दो घटा लेंगे तो बचेगा अड़तालीस। तो अड़तालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। जिन बच्चों ने सही आंसर किया है बिल्कुल राइट आंसर है। सैंतीस का सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अड़तीस नंबर को इसी प्रकार से हल करना है और राइट आंसर क्या है आप सभी को बता देना है। तो अगर इस प्रश्न में कोई डाउट होता है, कोई समस्या आती है तो आप इसको फ़ोटो खींचिए और हमारे व्हाट्सएप पर डाल दीजिए, या फिर आंसर आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। जैसे हमने ऊपर सवाल सैंतीस नंबर बताया है वैसे ही लगेगा। अड़तीस का बच्चों सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, इसमें आपका दो आंसर आ जाएगा, चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। इसके बाद उनतालीस नंबर प्रश्न है, सेम यही प्रश्न है, कह रहा है कि गुणे का अर्थ प्लस, प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ माइनस, तो समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। तो उनतालीस का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी दूसरा ऑप्शन आपका सही है, ये दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर आ जाएगा। इसके बाद चालीस नंबर प्रश्न है, यदि एक निश्चित कोड बेसिक को डी डी यू एल ई लिखते हैं तो उसी कोड में लीडर को कैसे लिखा जाता है। तो इस टाइप के प्रश्नों को हल करने का तरीका बच्चों हमने कई वीडियो के माध्यम से बताया है, आप चैप्टर वाइज क्लास ज़रूर करें। तो इसमें आप देखिएगा पहले शब्द और दूसरे शब्द में संबंध देखिएगा, उसकी उसी के हिसाब से आपको लीडर में संबंध बना देना है। तो बेसिक में अगर देखो तो बी से डी हुआ है, दो प्लस हुआ है, बी के बाद सी और उसके बाद डी, तो इसका मतलब है दो प्लस हुआ। और ए और डी में अगर संबंध देखो तो ए के बाद आता है बी सी डी, तो यहाँ पर तीन प्लस आपका हुआ है।
और एस का यू से संबंध करो तो एस टी यू यहाँ पर दो प्लस हुआ है। तो इसका मतलब है ये जो आपका सीरीज बन रहा है ये बन रहा है दो प्लस, फिर आपका तीन प्लस, फिर आपका दो प्लस, फिर आपका तीन प्लस, तो ऐसे चल रही है। तो ऐसे आप इसको बनाने का प्रयास कीजिए लीडर को। तो लीडर एल के बाद दो प्लस कर देंगे तो एल एम के बाद एन आएगा, एम छोड़ देंगे एन आएगा, और इसके बाद ई के बाद तीन प्लस करना है तो ई के बाद एफ जी एच है ना, ई के बाद एफ जी छोड़ दीजिएगा, एच आएगा। तो आपका एन एच देखो दो अक्षर केवल दूसरे ऑप्शन में मैच कर रहे हैं, बाकी किसी में मैच नहीं कर रहे हैं, तो दूसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। बाकी आप आगे कर सकते हो। ए के बाद दो प्लस करेंगे तो सी आएगा, तो सी इसमें है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, यदि एक निश्चित भाषा में साइट को F V T U G लिखा जाता है तो उसी कोड में रिवील को कैसे लिखा जाता है? तो ये भी प्रश्न आपका सेम उसी प्रकार से बनाया गया है जैसे चालीस नंबर बना है, लेकिन इसमें क्या है, एस के बाद एफ आया है, ये आपका तेरह जो है प्लस हुआ है। आई के बाद वी आया है, ये आपका तेरह प्लस हुआ है। जी के बाद टी आया है, ये तेरह प्लस हुआ है, यानी तेरह तेरह प्लस करके आया है। तो ऐसे ही अगर बनाएंगे तो आपका इकतालीस नंबर का सही आंसर बच्चों आ जाएगा option number D. D option आपका सही है इसमें। जिन बच्चों ने चौथा ऑप्शन दिया है बिल्कुल राइट आंसर है इकतालीस नंबर में। बयालीस नंबर प्रश्न है, यदि गोल्ड को होम के रूप में, कम को डन के रूप में तथा कॉर्ड को डोज के रूप में कोडित किया जाता है तो आप सन्स को कैसे कोड करेंगे? तो इसका बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तो यहाँ पर देखिए जी को एच कर दिया गया है, एक प्लस हुआ है, और ओ को परिवर्तित नहीं किया गया है, सेम है। एल को एम लिखा गया है, डी को ई लिखा गया है, मतलब एक एक प्लस यहाँ पर हुआ है। सी को डी लिखा गया है, एम को एन लिखा गया है, ई को ई ही लिखा गया है, परिवर्तित नहीं किया गया है। ओ को परिवर्तित नहीं किया गया है, ओ अपने स्थान पर पहले से मौजूद है। अब इसके बाद देखो सी को डी कर दिया गया है और ओ को ओ ही रहने दो, आर को फिर एस कर दिया गया है, डी को ई कर दिया गया है। इसका मतलब है कि स्वर परिवर्तित नहीं हो रहे हैं, व्यंजन में एक प्लस हो रहा है। तो आपको उसी प्रकार से संस में बना लेना है। तो एस का हो जाएगा पहले एक प्लस कर देंगे तो टी, और ओ को परिवर्तित नहीं करेंगे, एन के बाद ओ आता है और एस के बाद आपका हो जाता है टी। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर आपका दूसरा सही जवाब हो जाएगा। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, यदि एक निश्चित भाषा में जी आर ए एस पी को M B M V N K के रूप में कोड किया जाता है तो किस शब्द को क्रेन के रूप में कोडित किया जाएगा? तो यहाँ पर बच्चों दूसरा शब्द दिया गया है, पहला शब्द आपको ढूंढना है, किस शब्द को क्रेन के रूप में कोडित किया जाएगा। इसका मतलब है कि दूसरा शब्द दिया है, पहला शब्द आपको ढूंढना है। यहाँ पर इसमें और इसमें संबंध देखिए क्या है, तो जी से और बी में अगर संबंध स्थापित करेंगे तो माइनस पाँच आएगा। अर्थात अगर हम उल्टा देखें बी से जी तो आपका पाँच प्लस हो जाएगा। अगर इधर से देखोगे जी से बी तो माइनस पाँच हो जाएगा। आर से एम माइनस पाँच, ए से वी माइनस पाँच, तो माइनस पाँच पाँच किया गया है। तो आप इसको बनाने का प्रयास कीजिए और क्रेन का आपका कोड हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। चौथा ऑप्शन जिन बच्चों ने दिया है उनका सही है। अब ये बच्चों प्रश्न चवालीस नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ऐसे प्रश्न बच्चों आते हैं हर वर्ष। ई बराबर पाँच तो पेन बराबर पैंतीस तो पेज बराबर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो ई बराबर पाँच है, अर्थात ई का मान ही पाँच होता है और पेन का मान पैंतीस कैसे आया है ये देखना है। तो चवालीस में देखो बच्चों जो पी दिया गया है, पी का मान कितना होता है, सोलह होता है। तो पी का मान सोलह, ई का मान कितना है पाँच और एन का मान कितना होता है, तो एन का मान आपका होता है चौदह। अब इन सबको अगर हम जोड़ देते हैं तो सोलह चौदह कितना हो जाएगा, छः चार दस तीस हो जाए, तीस पाँच पैंतीस। तो पैंतीस यही लिखा है कि अंकों को जोड़ करके पैंतीस हो गया। तो पेज के अंकों को जोड़ लीजिए, तो पेज के अंक क्या हो जाएंगे, पी का हो जाएगा आपका सोलह और ए का हो जाएगा एक और जी का हो जाएगा सात और ई का हो जाएगा पाँच। तो इन सबको जोड़ देंगे तो आपको कितना बन जाएगा, सोलह और सत्रह, सत्रह और सात चौबीस, चौबीस पाँच उनतीस। तो तीसरा ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चवालीस का जिन्होंने तीसरा ऑप्शन दिया है उनका सही आंसर है। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, यदि G L A R E को सड़सठ आठ सौ दस और मानसून को तेईस पंचानवे तीन सौ उनतालीस के रूप में कोड किया जाता है तो रैनसम को कैसे कोड किया जाएगा। अब यहाँ पर जो कोड किया गया है वो बच्चों डायरेक्ट अक्षर को अंक से लिखा गया है। पहला वाला अक्षर पहले वाले अंक को प्रदर्शित कर रहा है और दूसरा वाला दूसरे वाले अंक को प्रदर्शित कर रहा है। तो ऐसे आप कर लेंगे तो आर का मान क्या हो जाएगा, देखो आर बराबर क्या हो जाएगा, तो आर यहाँ पर देखो पहले वाले शब्द में दूसरे लास्ट से दूसरे अक्षर पर है, तो इस हिसाब से आपका बन जाएगा आर बराबर एक। तो आर का मान फर्स्ट हो गया और ए है यहाँ पर, तो ए का मान देखो आठ से लिखा जा रहा है तो आठ हो गया और एन का मान आपका हो जाएगा नौ।
और इसके बाद जो है एस का निकाल लेते हैं, तो एस को लिखा जा रहा है पाँच, एस को लिखा जा रहा है पाँच। तो इस हिसाब से देखो अट्ठारह पंचानवे कोई आ रहा है तो अट्ठारह पंचानवे आपका फर्स्ट ऑप्शन में आ रहा है, बाकी किसी में नहीं आ रहा, तो आपको आगे हल करने की ज़रूरत नहीं है, समय ही आपका बचेगा। छियालीस नंबर है, यदि नोएडा को उनतालीस छः सौ अट्ठावन लिखा जाता है तो इंडिया को कैसे लिखा जाएगा? ऑप्शन दिए गए हैं छत्तीस पाँच सौ अड़सठ, तिरसठ पाँच सौ अड़सठ या तिरसठ पाँच सौ उनहत्तर या फिर पैंसठ तीन सौ अड़सठ। तो जिस प्रकार से पैंतालीस नंबर प्रश्न बच्चों दिया गया है उसी प्रकार से इसको भी कोड किया गया है। तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। आप लोग इसको हल कीजिएगा, जिन्होंने दूसरा ऑप्शन दिया है सही आंसर है। इसके बाद सैंतालीस से लेकर उनचास तक के जो प्रश्न हैं ये भी गणितीय संक्रियाओं पर आधारित प्रश्न है, तो निर्देश आप पढ़ सकते हैं। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग जवाब दीजिए। इक्यावन भाग तीन प्लस सत्रह गुणे दो माइनस बारह बराबर दस। तो इसका बच्चों कौन सा सही जवाब हो जाएगा? कौन से निशान में गलती करी गई है जिससे समीकरण का मान सही नहीं है? तो इसको बच्चों हल कीजिए। देखो सैंतालीस का सही आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी। यदि आप सी के अनुसार हल करेंगे तो आपका सही जवाब आ जाएगा, यानी तीसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अड़तालीस नंबर का जो प्रश्न है बच्चों ये आपका गलत दिया गया था, तो ये प्रश्न का आंसर जो है सबका सही माना गया था और कॉमन नंबर दिए गए थे। क्योंकि दूसरा ऑप्शन इसमें सही दिया गया था आंसर की में, और दूसरे आंसर आप कैसे इसमें सही रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर तो करा है कि प्लस और प्लस में परिवर्तन, तो दो निशानों में परिवर्तन होता है, एक में तो हम परिवर्तन नहीं कर सकते, इसलिए अड़तालीस का बच्चों इसको छोड़ देते हैं। उनचास नंबर को हल कीजिए। यदि P निरूपित करें प्लस को, आर गुणे को, एस माइनस को, टी भाग को, तो इसका मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए उनचास का सही आंसर क्या हो जाएगा यदि P निरूपित करें प्लस को। तो पहले आप अंकों को लिख दीजिए, पाँच नौ सात नौ तीन और छः। अब यहाँ पर आप चिन्हों को भर लीजिए। कह रहा है कि आर, आर किसको निरूपित कर रहा है, तो आर, आर गुणा को, ठीक, तो आर की जगह पर गुणा, पी तो पी निरूपित करे प्लस को, तो यहाँ पर प्लस, और एस तो एस माइनस को, तो एस माइनस, और टी, टी किसको कर रहा है, भाग को, तो यहाँ पर भाग, और फिर आपका आ गया पी, तो पी प्लस को, तो यहाँ पर प्लस। अब हल कर लीजिए, इसको हम गुणा कर सकते हैं, तो नौ पचे पैंतालीस, और प्लस सात माइनस तीन को पहले नौ से भाग करेंगे तो तीन तीन नौ, तीन आ जाएगा और प्लस का छः। अब इसको हल कीजिए तो पैंतालीस और सात जुड़ जाएगा बावन, बावन और छः हो जाएंगे अट्ठावन, अट्ठावन से तीन घट जाए तो कितना बचेगा, अट्ठावन से तीन घटा देंगे तो बचेगा पचपन। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए दूसरा ऑप्शन जिन बच्चों ने दिया है उनका सही आंसर है उनचास का दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद प्रश्न नंबर पचास से इकसठ में प्रत्येक में चार पद दिए गए हैं। जो संकेत समानुपात के बाईं ओर दो पदों में जो संबंध है वही संबंध समानुपात के दाईं ओर दो पदों में है। तो सादृश्यता परीक्षण प्रश्न है और ये दोबारा प्रश्न आ गए बच्चों 2024 में जो प्रश्न पत्र आया था ये, इसमें 27 प्रश्न सादृश्यता परीक्षण से संबंधित थे और गणितीय संकरों पर आधारित 15 प्रश्न लगभग थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बच्चों हैं ये प्रश्न और शायद इसी प्रकार से आपका पेपर आ जाएगा तो बहुत अच्छे नंबर आप सभी का आएंगे। तो 50 का बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा, हिंदू का संबंध अगर मंदिर से है तो सिख का संबंध किससे हो जाएगा। तो हिंदू मंदिर में पूजा करते हैं और सिख जो होते हैं गुरुद्वारा। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही जवाब है। चलिए इक्यावन नंबर का सही आंसर क्या हो जाएगा, असम का दिसपुर है तो कोहिमा का संबंध किससे हो जाएगा। असम जो है, असम की राजधानी दिसपुर है तो कोहिमा कहाँ की राजधानी है, ये नागालैंड की है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी पहला सवाल हो जाएगा, पहला जवाब हो जाएगा। इक्यावन का पहला ऑप्शन सही है। बावन नंबर प्रश्न है, सात का संबंध बत्तीस से है तो आठ का संबंध किससे होगा। तो सात का संबंध बत्तीस से कैसे आया है, सात को चार से गुणा कर दो, चार सत्ता अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस में आप चार जोड़ दीजिए तो आपका आ जाएगा बत्तीस। ऐसे ही अगर हम आठ को चार से गुणा कर दें, आठ चौक बत्तीस हो जाएगा और इसमें जो है प्लस कर दें चार, तो बत्तीस और चार कितना हो जाएगा, छत्तीस। तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। जिन्होंने चौथा ऑप्शन दिया है उनका सही है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, सिंगापुर का संबंध डॉलर से है तो एन का संबंध किससे होगा। तो सिंगापुर में डॉलर चलता है, मुद्रा वहाँ की डॉलर है। एन मुद्रा, एन मुद्रा कहाँ की है, तो एन है जापान की। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। चौवन नंबर प्रश्न है, जीरो पॉइंट जीरो आठ का संबंध ट्रिपल जीरो आठ से है तो जीरो पॉइंट सोलह का संबंध किससे हो जाएगा। तो यहाँ पर दो अंकों पर दशमलव था, यहाँ पे चार अंकों पर हो गया, तो यहाँ पर दो अंकों पर है तो इसमें भी चार अंकों पर दशमलव हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही जवाब हो जाएगा। चौवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न कह रहा है कि रविवार का संबंध मंगलवार से है तो बुधवार का संबंध किससे होगा।
अब रविवार में आप जोड़ दीजिए, कितने जोड़ेंगे कि मंगलवार हो जाए। तो रविवार के बाद आपका आता है सोमवार के बाद मंगलवार, है ना। तो बुधवार के बाद कौन सा आएगा? बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार। तो पचपन का पहला ऑप्शन हो जाएगा सही। चलिए पचपन का पहला ऑप्शन शुक्रवार हो जाएगा। छप्पन नंबर प्रश्न है, इंक का संबंध पेपर से है तो चाक का संबंध किससे होगा? छप्पन का बच्चों सही हो जाएगा option number C, black board से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तावन नंबर, रोशनी का संबंध मोमबत्ती से है तो ताप का संबंध किससे होगा? रोशनी मोमबत्ती से हो जाती है जलाने से, और ताप का संबंध किससे होगा? थर्मामीटर से, है ना। सत्तावन का तीसरा ऑप्शन सही है, थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, एच जे एल एन जिस प्रकार से संबंधित है उसी प्रकार से, अच्छा एच जे एल एन का संबंध जिस प्रकार से एम के आई जी से है उसी प्रकार से इसका संबंध आपको बनाना है। तो अट्ठावन में बच्चों एक एक प्लस किया गया है, हाँ एक एक माइनस किया गया है। चलिए यहाँ पर देखो एन से कैसे बनाया गया है। अगर हम उल्टा देखें तो M N K L I J G H, तो ऐसे आप बना लीजिए। तो ऐसे बनाएंगे तो अट्ठावन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी दूसरा ऑप्शन आपका सही बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं उनसठ नंबर, प्लेट का संबंध A L T P E से है तो पेपर का संबंध किससे होगा? देखो अक्षर यहाँ पर सेम है, तो अक्षर सेम है तो अक्षरों में इधर उधर किया गया है, तो जैसे किया गया है वैसे आप कर लीजिए, सही आंसर आपका मिल जाएगा। यहाँ पर देखो उनसठ का सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तीसरा ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। इसमें जो है पी को देखा जाए तो लास्ट से तीसरे नंबर पर रखा जा रहा है, पी पहले नंबर पर था, लास्ट से तीसरे नंबर पर रख दिया गया, मतलब लास्ट से दूसरे नंबर पर रख दिया गया। तो वैसे ही आपको बना लेना है, तीसरा सही जो जवाब हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का संबंध हिंदी से है तो मराठी का संबंध किससे होगा? उत्तर प्रदेश में हिंदी बोली जाती है, मराठी कहाँ पर बोली जाती है? <clears throat> तो मराठी का सही संबंध हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। महाराष्ट्र की जो प्रादेशिक भाषा है वो मराठी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हृदय का संबंध, हृदय रोग विशेषज्ञ का संबंध हृदय से होगा तो जंतु विज्ञान का संबंध किससे होगा? कीट, पौधा, जानवर या मृत और क्षयकारी। तो इकसठ का सही है ऑप्शन नंबर सी।
चलिए इकसठ का सी आंसर सही हो जाएगा, जंतु विज्ञान का संबंध जानवर से हो जाएगा। इसके बाद बच्चों बासठ नंबर से लेकर जो चौंसठ नंबर तक के प्रश्न थे वो इस सूचना के आधार पर थे, इस चित्र के आधार पर प्रश्न थे। तो आइए इनको भी कर लेते हैं, कैसे देखो हल किया गया है। बासठ नंबर प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिए, कौन सा नंबर तीनों आकृतियों के अंदर है, तो तीनों आकृतियों के अंदर कौन सा अंक है ये बताना है। तो ध्यान से देखो जो सात लिखा है, सात देखो आपका त्रिभुज, वर्ग और समांतर चतुर्भुज दोनों में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर आपका तीन सही जवाब हो जाएगा। तिरसठ नंबर है, उन संख्याओं का योग क्या होगा जो केवल दो आकृतियों से संबंधित हैं। तो केवल दो आकृतियों में देखो कौन है, तो तिरसठ का जवाब आपका बन जाएगा। तो केवल दो में आपका हो जाएगा ये चार आपका है, ठीक, और केवल दो में आपका छः है, ठीक, छः आपका हो जाएगा। और केवल दो में कौन है, और केवल दो में आठ आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना और कोई है नहीं शायद, और तो कोई नहीं है, तो छः चार दस आठ अट्ठारह आपका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही है। चलिए देखें तिरसठ का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही जवाब है। चौंसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा, तीनों आकृतियों से संबंधित संख्या को केवल त्रिभुज से संबंधित संख्याओं के योग से गुणा करें, परिणाम क्या होगा। तो आइए देख लेते हैं क्या परिणाम होगा। कह रहा कि तीनों आकृति से संबंधित, तो तीनों आकृतियों में आपका सात है, तो सात इसका गुणा करना है किससे, जो केवल त्रिभुज में हो, तो केवल त्रिभुज में आपका पाँच है और दो है, तो ये दोनों को जोड़ करके तब गुणा करना है। तो ये हो जाएगा सात और गुणे पाँच दो सात, तो सात सत्ता उनचास आएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही आंसर हो जाएगा, उनचास आपका सही आंसर आएगा चौंसठ नंबर में। तो ये बच्चों आपके चौंसठ तक के प्रश्न थे और वीडियो लंबी हो गई है इसलिए तीसरे पार्ट में आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।